हेलो दोस्तो एलो एक लासेच के इस नई वीडियो में आप सभी का स्वागत है आज मैं आप लोग को इस वीडियो में सांडिक की दूसरी एक्सराइज यानि कि 4.2 सालो करवाऊंगा तो ध्यान दिजी इसमें कोशन दिया गया कि बिना प्रसरण किये और सांडिकों के गुर्धर्मों का प्रियोग करके निमनलिखित प्रशन एक से फाइफ तक सिद्ध कीजिए यानि कि जो कोशन नमबर 1 से 5 तक कोशन दिये गये हैं उनमें वहाँ पर प्रसार नहीं करना है वहाँ पर आपको सांडिक के गुर्धर्मों का प्रियोग करना है और अगर आपको सांडिक के गुर्धर्म नहीं पता है तो उसका मैंने एक वीडियो पहले ही अपलोड किया ह और उसका लिंक भी नीचे description में दे दिया है आप उस वीडियो को जरूर देख लिजे तब ही आपको ये exercise समझ में आएगी तो ध्यान दिजे इसमें पहला question जो यहाँ पर दिया गया है इसमें ध्यान दिजे यहाँ पर दिया गया है इसमें सानाडिक में पहला कॉलम है X, Y, Z इसके बाद दूसरा कॉलम दिया गया है A, B, C इतना दिया गया है इसके बाद दिया गया है तीसरे कॉलम में X प्लस A, Y प्लस B और Z प्लस C इतना आपको तीसरे कॉलम में दिया गया है और बराबर आपको यहाँ पर सिद्ध करना है 0 और यहाँ पर जो है इसका प्रशार नहीं करना है साड़िक के गुर्धर्म का प्रयोग करना है तो ध्यान देजे यहाँ पर हम लोग LHS side language में तो LHS में ध्यान देजे यहाँ पर दिया गया है X, Y, Z इसके अलावाँ A, B, C यहाँ पर हो जाएगा X प्लस A इसके बाद Y प्लस B इसके बाद Z प्लस C इतना आपको दिया गया है तो अब देजे आपको बताया गया है गुर्धर्म के कि इस साड़िक के किसी भी कॉलम को किसी दूसरे कॉलम के साथ जोड़ा भीजा सकता है घटाया भीजा सकता है तो यहाँ पर धन दिये यहाँ पर हम लोग प्रयोग करेंगे C1 चेंज C1 प्लस C2 C का मतलब है कॉलम से तो यहाँ पर हम लोग पहला कॉलम जो है प्लस ए इसको जोड़ेंगे तो यह आएगा Y प्लस B इसको जोड़ेंगे तो यह हो जाएगा Z प्लस C यहां पर पहला कॉलम जो चेंज हो गया इसके अलावा किसी भी कॉलम में कोई परुतन नहीं करना आपको जैसे दिया गया है सेम लिख दीजिए A B, C यहां पर दिया गया है X प्लस A, Y प्लस B, और यहां पर हो जायागा Z प्लस C, इतना हो गया तो अब ध्यान दिजे, यहां पर कॉलम 1 बराबर है कॉलम 3 के, ध्यान दिजे, पहला वाला कॉलम और यह तीसरा वाला कॉलम दोनों समान है, और आपको साड़क कामान क्या जाएगा ? जीरो, और यहीं आपको यहांपर सिद्ध करना है, तो इस प्रकाश से आप इस तरह के question को जो है सिद्ध करेंगे इसके बाद देजिए question number 2, इसमें भी इुशी प्रकाश से देजिए, यहांपर साड़क में दिया गया है पहले कॉलम में A-B, B-C और इसके बाद दिया गया है C-A, इतना दिया गया है, इसके बाद धन देजी, यहां पर दिया गया है B-C, C-A, इसके बाद A-B, इतना दिया गया है, और फिर यहां पर दिया गया है C-A, इसके बाद A-B, और फिर दिया गया है B-C, और यहां पर भी हम लोग LHS साइड लेंगे तो अब ढ़न दीजिए यहां पर LHS में ध्यां दीजिए पहले कॉलम में दिया गया है A-B B-C फिर इसके बाद C-A यहां पर ढ़न दीजिए B-C C-A A-B और तीसरे कॉलम में दिया गया है C-A A-B B-C इतना दिया गया है तो यहां पर ध्यांदेजिए इसमें भी नोग पहला कॉलम जो है चेंज करेंगे और चेंज कैसे करना है आपको? कॉलम 1, कॉलम 2, कॉलम 3, तीनों कॉलम को यहां पर जोड़ करके जो है पहला कॉलम परिवर्टित करेंगे तो C-1 चेंज किया गया है बाकी दो कॉलम में कोई परतन नहीं करना है तो अब ध्यान देजे जब यहां पर तीनों कॉलम को जोड़ा जाएगा तो अब यहां पर ध्यान देजेगा A और यह माइनस A कट जाएगा इसे प्रकार ध्यान देजे B, B कट जाएगा माइनस B, प्लस B कट गया, इस चिपरकार धान देजी, माइनस C, प्लस C, कट जाएगा, नहीं कि जोड़ेंगे, तो यहाँ पर यह आ जाएगा 0, इस चिपरकार दूसरे में धान देजी, प्लस B, माइनस B, कट जाएगा, माइनस C, प्लस C, कट जाएगा, माइनस A, प्लस C, हो जाए ऐगर C-A, A-B, और B-C, इतना है, तो आप द्लवन दीजिये, यहाँ पर जो साड़क दिया गया, इसमें इसका जो कॉलम दिया गया, इस कॉलम का पrance का प। त then हो तो को यहाँ दिया और आपको बताया गया कि अगर किसी साड़क के प्रत्यक आवयो सून है एतना लिखेंगे तो अब ध्यान देझे जब प्रत्यक आवयो सूने यहां पर साड़क कामान क्या होगा जीरो होगा तो यही आपको लाना था इस प्रकार से आप इसे भी साल करते हैं अब इसके बाद ध्यान देझे Q3, इसमें द्यान देजी, यहां पर दिया गया है अपको साड़िक में, पहले कॉलम में दिया गया है 2, 3, 5, इसके बाद द्यान देजी, दूसरे कॉलम में 7, 8, इसके बाद दिया गया है 9, यहां पर द्यान देजी, यहां पर आपको दिया गया है 65, इसके बाद है 75, और इसक पहले कॉलम में दो तीन पांच साथ आठ नौ यहां पर हो जाएगा पैंशट यहां पर हो जाएगा पच्छतर और छी आसी यह इतना हुआ तो अब ध्यांदीजी यहां पर यह जो तीसरा कॉलम है यानि कि कॉलम 3 इसको हम लोग चेंज करेंगे कॉलम 3 माइनस कॉलम 1 तो अब ध्यांदीजी आपकी बार यह तीसरा कॉलम आपको परिवर्तित करना है ध्यांदीजी को जो इस तरफ लिखा होता है परिवर्तित के वाल उसी को करना है बाकी नियम आपको ये प्रयोग करना है कॉलम 3 से कॉलम 1 घटा के बाकी पहला और दूसरा कॉलम उसी प्रकार लिख देना है ध्यांदी जी पहला कॉलम हो जायेगा 2, 3, 5 दूसरा हो जायेगा 7, 8, 9 और यहां पर दान दे जिसको को चेंज करना है तीसरे से पहला घटा के तो 65 से दो घटाएंगे यहां पर आ जाएगा 63 75 से 3 घटाएंगे यहां पर आ जाएगा 72 86 से यहां पर पांच घटाएंगे यह आजाएगा 81, इतना हो गया? अब इसके बाद ध्यांदी जी यहां पर तो जो तीसरा कॉलम है इस कॉलम से आम लोग 9 कॉमन लेंगे यहां पर आपको जो 9 कॉमन लेना है तो जो 9 कॉमन लेंगे तो ध्यांद जी पहला कॉलम 2, 3, 5, दूसरा कॉलम 7, 8, 9 यहां से 9 कॉमन लिया गया तो यह ध्यांद जी 9, 63, 9, 8, 72, 99, 81 इतना हो गया तो अब की कॉलम 2 बराबर कॉलम 3 और आपको बताया गया कि जब दो कॉलम समान होते हैं तो उस साड़िक का मान सुनने होता है यहनि कि इस प्रकार से आप इसे भी यहाँ पर सिद्ध कर सकते हैं इसके बाद जहन देजे कॉश्चन नमबर 4 जहन देजे यहाँ पर दिया गया है इसमें साड़िक में पहले कॉलम में 1 1 1 इसके बाद दूसरे कॉलम में दिया गया है BC CA AB और इसके बाद जहन देजे यहाँ पर दिया गया है A B प्लस C इसके बाद दिया गया है B C प्लस A और इ यहां पर बराबर मेश में भी सिद्ध करना आपको 0 तो अब ध्यान दीजी यहां पर हम लोग LHC साइड लेंगे इसका तो अब ध्यान दीजी यहां पर दिया गया है 1, 1, 1 इसके बाद दिया गया है BC, CA, AB यहां पर ध्यान दीजी A, B, P, C यहां पर हो जाएगा B C प्लस A C, A प्लस B इतना हुआ तो अब ध्यान दीजी यहां पर इसे लिखा जाएगा 1, 1, 1 यह हो जाएगा BC, CA, AB इसका इसमें गुड़ा किया जाएगा तो ध्यान दीजी यह होगा AB और इसमें गुड़ा कर देंगे तो प्लस CA इस ही प्रकार यहां पर ध्यान दीजी इसका गुड़ा करेंगे तो BC और प्लस इसमें गुड़ा करेंगे AB यहां पर ध्यान दीजी इसका गुड़ा करेंगे CA इसमें गुड़ा करेंगे तो प्लस BC इतना हुआ, आप इसके बाद यहां पर हम लोग तीसरा कॉलम् querer करेंगे यानि ये वाला कॉलम् आपको Change करना है और Change कैसे करना है, कॉलम 3, Plus, कॉलम 2 यानि कि इस कॉलम् को Change करना है, इस कॉलम् के साथ जोड़ करके तो अब ध्यान दीजे यहां पर इसमें ध्यान देना है आपको अब इसमें लिखेंगे आप यहां पर 1, 1, 1 ध्यान दीजे इस column में कोई परतों नहीं किया गया है BC, CA और इसके बाद AB इतना हो गया यहां पर ध्यान दीजे इसको change करना जोड़ करके तो जब इसको जोड़ेंगे तो ध्यान दीजे यहां पर हो जाएगा AB इसको जोड़ेंगे तो प्लस BC प्लस CA यहां पर भी ध्यान दीजे इसको जोड़ेंगे तो AB, BC, CA उस्षी प्रकार से बनेगा AB plus BC plus CA इसको भी जोड़ेंगे तो धन्देजी AB plus BC plus CA यहाँ पर भी आएगा AB plus BC plus CA इतना हुआ तो अब धन्देजी यहाँ पर AB plus BC plus CA यह पूरे कॉलम से common हो जाएगा तो जब यहाँ पर नमलोग AB plus BC plus CA यह common लेंगे तो अब धन्देजी यहां पर 1 1 1 यहां पर हो जायागा B C C A A B यहां से पूरे में common हो गया तो यहां पर भी पचेगा 1 1 1 तो अब ध्यान दीजी अब यहां पर जो है column 1 बराबर column 3 दो column बराबर हो गए और जब दो column बराबर हो जाएंगे तो इसका मान सुनने होता है यहीं कि अब बता सकते हैं बराबर 0 यहीं आपको यहां पर सिद्ध करना था तो इस प्रकास से आप इस तरह के question को सालो कर तकते हैं अब इसके बाद ध्यान दीजी question number 5 तो यहां पर question number 5 आपको दिया गया इसमें B plus C इसके बाद दिया गया है C plus A और फिर यहां पर है A plus B इतना हो जाएगा इसके बाद ध्यान दीजी यहां पर दिया गया Q plus R R plus P और फिर इसके बाद दिया गया है P plus Q और इसके बाद दिया गया है Y plus Z यहां पर हो जाएगा Z plus X और यहां पर हो और ध्यांदीजे, बराबर में यहाँ पर आपको सिध्ध करना है, दो, उसके बाद साड़िक में ध्यांदीजे, पहले कॉलम में दिया गया A, B, C, दूसरे कॉलम में है P, Q, R, और तीसरे कॉलम में है X, Y, Z, इतना आपको यहाँ पर सिध्ध करना है, तो अब ध्यांदीजे, यहां पर ध्यांद दिजी यह पहली row यह दूसरी row और यह तीशरी row तो यहां पर हम लोग इस बार row परियूरतित करेंगे जन्य की पहली row को जो है change करना है और change कैसे करना ध्यांद दिजी r1 r2-r3 यन्य की पहली और दूसरी row जोड़ेंगे और उसके बाद उससे तीसरी रो घटाएंगे तो अब ध्यान दीजी यहाँ पर इसके अलावाद दो रो जो है यानि कि दूसरी और तीसरी रो इसमें कोई पर तो नहें करना है तो अब ध्यान दीजी जब इसको और इसको जोड़ेंगे तो जोडने पर यह हो जाएगा 2C इसके अलावाँ A प्लस B जब हम लोग इसको घटा देंगे तो A से A कट जाएगा B से B कट जाएगा हम बचेगा कितना 2C इतना आ जाएगा इसी प्रकार यहां पर जोड़ेंगे जिब इसको और इसको जोड़ेंगे इसको जोड़ेंगे इतना इसको जोड़ने पर आएगा जिब भीड़ेंगे तो इसको माइनस करेंगे तो अब देहन देजी यहां पर A से A कट जाएगा B से B कट जाएगा तो यहां पर बचेगा 2C उसी प्रकार यहां पर इससभी को किया गया है तो अब इसके बाद ध्यान देजी, दूसरी रोवसी प्रकार लिख देना है, C प्लस A, R प्लस P, यहां पर हो जाएगा Z प्लस X, इसके बाद ध्यान देजी, A प्लस B, यहां पर हो जाएगा P प्लस Q, और इसके बाद X प्लस Y, इतना हुआ, अब इसके बाद ध्यान देजी, C plus A, A plus B, यहाँ पर हो जाएगा R plus P, यहाँ पर हो जाएगा P plus Q, इसी प्रिकार यहाँ पर देन दीजी, Z plus X और X plus Y, यह इतना हो जाएगा, अब इसके बाद देन दीजी, अब यहाँ पर हम लोग दूसरी रो को चेंज करेंगे, यानि कि R2, और R2 कैसे चेंज करना है, R2 minus R1 दूसरी रो से पहली रो घटाना है, बाकी पहली रो में कोई परत्वन नहीं करना है, तो अब ध्यान दीजी, यहाँ पर इसमें, देखें, यहाँ पर लिखेंगे 2, इसके बाद ध्यान दीजी, पहली रो उशी प्रिकार लिखना है आपको, C, R, Z, दूसरी रो परियोत करन है, R2-R1, तो ध्यान दीजी, इससे जब इसको घटाएंगे, तो C से C कट जाएगा, अपर बचेगा A, इसके बाद ध्यान दीजी, यहाँ से इसको घटाएंगे, तो R से R कट जाएगा, बचेगा P, इससे इसको घटाएंगे, तो ध्यान दीजी, यहाँ पर Z से Z कट जाए गा, X plus Y, इतना हो गया, अब इसके बाद ध्यान दीजी, यहां पर फिर से हम लोग नियम लगाएंगे, अपकी बार R3 चेंज करेंगे, और R3 कैसे बिदलना है, ध्यान दीजी, R3 minus R2, तो अब ध्यान दीजी, यहां पर रोजाय अगर 2, पहली तो उससे प्रकार से लिखना है C, R, Z, दूसरी उससे प्रकार लिख दीजी, A, P, X, तीसरी में ध्यान दीजी, R3 minus R2, इससे इसको घटाएंगे, तो A से A कट जाएगा, यहां बचेगा B, इससे इसको घटाएंगे, P से P कट जाएगा, बचेगा Q, इससे इसको घटाएंगे, तो X से X कट जाएगा, यहां 2 की जगे पर R1 लिख देना है, और R1 की जगे पर R2 लिख देना है, और ऐसा करने पर साड़ी का मान नहीं बदलता, लेकिन यहां पर साड़ी का चिन बदल जाता है, तो अब धन दीजी, यहां पर साड़ी का चिन प्लस है, अब कैसा हो जाएगा, माइनस हो जाएगा, क्यो अब इसके बाद B, Q, Y और यहाँ पर इसका चिन है बदल के हो गया माइनस, अब इसके बाद ध्यन दिजी, यहाँ पर फिर तहीं लोग चेंज करेंगे अपकी बार R3 चेंज R2, इस बार R2 को R3 से बदलेंगे, जब फिर बदलेंगे तो फिर इसका चीन है बदलेगा ध्यन दिजी आपर माइनस था इस बार प्लस हो जाएगा अब ध्यन दिजी पहली रोल लिख दिजी A P X इसके बाद ध्यन दिजी यहाँ पर आपको दिया गया है C R Z अब यह तीसरी हो गई इसको आप दूसरी रो बना दिजी B Q Y इसके अलावा C R Z तो अब आप चेक कर सकते हैं RHS साइड में आपको यही जो है सिद्ध करना था आप स्क्रीन पर देख सकते हैं अनिकि RHS में आपको इतना ही लाना था तो इस प्रकार से जो है आप इस तरह की कोशन को साल कर सकते हैं इसके बाद ध्यान दिजी question number 6 तो इस स्क्रीन पर देख सकते हैं आप question इसका LHS साइड ध्यान दिजी LHS में आपको यहां पर दिया गया है इसमें पहले कॉलम में 0, minus A, B इसके बाद ध्यान दिजी दूसरे कॉलम में दिया गया है A, 0, C और इसके बाद minus B, फिर minus C और इसके बाद 0 इतना आपको दिया गया है और इससे बराबर 0 सिद्ध करना है तो अब ध्यान दिजी यहां पर जो दूसरी रो है यह वाली ध्यान दिजी यहां पर आपको A दिया गया, C दिया गया, इस रो में B नहीं है तो यहां पर ध्यान दिजी यह जो दूसरी रो है इसमें हम ध्यान देजी, पहली रो उश्य प्रकार लिख दीजी, 0, A, माइनस, B, दूसरी रो में, B से गुड़ा कर दीजी, तो यहां पर हो जाएगा, माइनस, A, B, यह पहले से 0 दिया गया, यहां पर गुड़ा किया जाएगा, तो माइनस, B, C, इतना हो गया, इस वाले में ध्यान दीजी, इस प्रकार से, इसमें गुड़ा करना है, A से, तो यह वाला हो जाएगा, A, B, यहां पर हो जाएगा, A, C, और यहां पर ध्यान दीजी गुड़ा करेंगे, तो ये 0, इस प्रकाश ये इतना हुआ, अब इसके बाद ध्यान दीजी, यहां पर ये वाली रो और ये वाली रो जोड़ देंगे, यानि कि ध्यान दीजी, यहां पर लिखेंगे, R2 प्लस R3, ये दोनो रो यहां पर जोड़ना है, तो अब ध्यान दीजी, जब इसको जाएगा तो पहली रोव रहेगे 0 a minus b दूसरी रो में धंदी इसको और इसको जोड़ेंगे तो ये 0 हो जाएगा plus minus इसको जोड़ेंगे तो ये हो जाएगा AC और इसको जोड़ने पर भी ये होगा minus BC यहां पर धंदी जे A, B, A, C, 0 तो अब यहाँ पर ध्यान देजे पहला कॉलम जो दिया गया इसके दो अवेव 0 है केवल एक अवेव दिया गया है तो अब यहाँ पर हम लोग पहले कॉलम के सापेश प्रसार करेंगे तो यहाँ पर आप लेख सकते हैं C1 के सापेश प्रसार यानि कि पहले कॉलम के सापेश यहाँ पर प्रसार करना है तो अब ध्यान देजे पहले कॉलम के सापेश प्रसार करेंगे तो पहला आवेव 0 है दूसरा आवेव भी 0 है तीसरे आवेव सिद्धेगाना तो ध्यान देजे प्लस A, B तो अब धन्दीजी यहाँ पर तीसरा वयो जब लेंगे तो इसके पास वाला कॉलम ये और ये वाली रो इतनी बंद हो जाएंगे तो यहाँ पर धन्दीजी चार वयो बचे ये और ये तो पहले इसका गुड़ा इधर कर देंगे और फिर इसका गुड़ा इधर करेंगे जीरो और यही आपको सिध्ध करना है तो बराबर आरेचेस तो इस प्रकार से आप इस तरह के कोशन को सिध्ध करते हैं इसके बाद देजे कोशन नमबर सेवन तो यहां पर देजे इसमें LHS साइट में देजे LHS साइट में यहां पर आपको दिया गया है पहले कॉलम में माइनस A स्कॉार इसके बाद दिया गया है BA फिर है CA इतना दिया गया है दूसरे कॉलम में दिया गया है AB इसके बाद माइनस B स्कॉार और फिर दिया गया है CB इसके बाद ध्यांदी जी तीसरे कॉलम में दिया गया है A C इसके बाद B C फिर माइनस C स्क्वार और आप ध्यांदी जी बराबर में आपको इस्थ करना है आपड़ 4 A स्क्वार B स्क्वार C स्क्वार तो अब ध्यांदी जी यहां पर जो हम लोग पहले कॉलम से A common लेंगे ध्यांदी जी सभी में A दिया गया है दूसरे कॉलम से B common लेंगे और तीसरे कॉलम से C common लेंगे तो यहां पर common हो जाएगा A B C पहले कॉलम से A common लिया गया तो ध्यांदी जी यहां पर बचेगा minus A, क्योंकि A square था यहांसे A common हो गया, B बचेगा यहांपर बच जाएगा C इसी प्रिकार धहनदेजी, यहांसे B common लिया गया तो यहांपर बचेगा A यहांपर बचेगा minus का B और यहांपर धहनदेजी, बच जाएगा C, इसके बाद द्यान दिजी इस वाले में यहां से C common लिया गया तो यहां पर बचेगा A इसके बाद द्यान दिजी B और यहां पर बच जाएगा minus का C तो यह इतना हुआ अब इसके बाद द्यान दिजी पहली वाली रो में A common है दूसरी वाली रो में B common है और तीसरी वाली रो में C common है तो फिर से जब A common लेंगे तो ये हो जाएगा A square B common लेंगे तो ये हो जाएगा B square C common लेंगे तो ये हो जाएगा C square तो अब यहाँ पर बच्चा minus 1 यहाँ पर 1, 1 यहाँ पर भी हो जाएगा 1, minus 1 इसके बाद 1, यहाँ पर ध्यान देजी, 1, 1 और –1, यह इतना हो गया, अब इसके बाद यहाँ पर हम लोग पहला कॉलम जो है, चेंज करेंगे, यह वाला कॉलम आपको परियोतित करना है, कॉलम 1 प्लस कॉलम 2, इन दोनों कॉलम को जोड़ करके, तो अब ध्यान देजी, यहा यहाँ पर भी प्लस माइनस 0, यह दोनों जुड़ के हो जाएंगे, 2, इसके बाद ध्यान देजी, दूसरा कॉलम उसे पकार लिख देजी, 1, 1, माइनस 1, इसके बाद 1, तीसरा ध्यान देजी, 1, 1, माइनस 1, तो अब ध्यान देजी, आप जो पहला कॉलम है, इसके दो अवेव सून नहीं हो गए, एक अवेव बचा, तो यहाँ पर हम लोग पहले कॉलम के सापेश प्रसार करेंगे, तो C1 के सापेश प्रसार, तो दूसरा ध्यान देजी, जब यह आवेव लेंगे हम लोग, तो इसके साथ वाली रो और यह कॉलम, यह आपको छोड़ देना है इतना, तो अब ध्यान देजी, चार ध्यान देजी, इसका गुड़ा करेंगे, पहले यहाँ पर तो एक एक कम एक, फिर इसका गुड़ा इधर करेंगे, तो अब ध्यान देजी, एक एक कम एक, तो यह माइनेश में आएगा, तो यह प्लस हो जाएगा, इतना हुआ, अब इसके बाद ध्यान देजी, A स्कार, B स्कार, C स्कार, यहाँ पर यह जुड़ेगा, तो एक और एक दो, दो का गुड़ा इसमें करेंगे, चार, यानि कि यह आजाएगा, 4, A स्कार, B स्कार, C स्कार, और यही आपको RHS में सिद्ध करना था, तो बाकी के कोशन में आप लोगों को नेक्स वीडियो में बताऊंगा, अगर आप सभी को यह वीडियो पशंद आया हो, तो इस वीडियो को लाइक और शेर जरूर करिएगा, और इस तरह की वीडियो देखने के लिए आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब जरूर करिएगा, धन्यवाद,